राज्य मंत्री परिषद की बैठक माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में कुल 18 प्रस्तावों पर विचार किया गया। जिन प्रस्तावों पर स्वीकृति दी गई उसकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग के अंतर्गत अवर वन सेवा नियमावली में संशोधित करने हेतु प्रस्ताव पारित किया गया। इस नियमावली में प्रस्ताव की आवश्यकता इसलिए पड़ी कि बड़ी संख्या में वहां पर नियुक्ति की गई है और जो जूनियर स्टाफ नियुक्त हुए हैं उनकी नियुक्ति जल्दी करना है, तो उस नियुक्ति को सुगम और जल्दी करने के लिए जो आवश्यक संशोधन है वो किया गया है ताकि ज्वाइनिंग हो जाए और ज्वाइनिंग के बाद वो लोग काम कर सकें। 902 वन रक्षी, जिसको अंग्रेजी में फॉरेस्टर कहते हैं, यूं कहिए फॉरेस्ट गार्ड कहिए, उनकी बहाली का रास्ता साफ होगा और ये लोग ज्वाइन कर पाएंगे, तो ये नियम बनाया गया है। दूसरा प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग में बिहार राज्य निर्वाचन प्राधिकार है, हार्डिंग रोड पर इसकी ऑफिस है और यहाँ से पैक्स, कोऑपरेटिव के पैक्स और दूसरे ग्रास रूट लेवल की संस्थाओं का चुनाव कराने का काम होता है। वहां पर एक परामर्शी का पद सृजित है। उस परामर्शी के पद के मानदेय को संशोधित करने का प्रस्ताव पारित किया गया है। अभी जो नियम था उसमें 30,000 रुपया मानदेय मिलना था। जो वहां अधिकारी हैं वो वरीय स्तर से रिटायर किए हैं, तो उनको अंतिम वेतन से पेंशन की राशि घटा के पेमेंट होगा, यही प्रस्ताव पारित किया गया है। तीसरा प्रस्ताव मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग सिविल विमानन निदेशालय का है। पटना हवाई अड्डा पर रेनोवेशन वर्क हो रहा है, विस्तार हो रहा है और ये काम करा रहे हैं Airport Authority of India Limited. आपने देखा होगा, आप गए होंगे तो देखा होगा आपने। तो उस काम में जो विस्तार हो रहा है तो बिहार सरकार की भी कुछ संरचनाएं, बिहार वायुयान संगठन जो है उसके 2 हैंगर, प्रशासनिक भवन और VIP room, और बिहार फ्लाइंग इंस्टीट्यूट का एक हैंगर है, प्रशासनिक भवन है, शैक्षणिक भवन है, अप्रोच पथ है, एप्रन है, तो इसको शिफ्ट करना पड़ रहा है। शिफ्ट करके नई जगह पर बनाया जाएगा ताकि हवाई अड्डे के लिए अधिक जगह मिल जाए। तो शिफ्ट करके नई जगह बनाने के लिए, नई जगह पर बनाने के लिए जो उसके लागत होगी वो 61.57 करोड़ रुपए की होगी। 61 करोड़ 57 लाख रुपए की लागत से तो यह स्वीकृति दी गई है कि ये काम कराया जाएगा। नए स्ट्रक्चर बनेंगे और पुराने स्ट्रक्चर हटेंगे ताकि हवाई अड्डे का विस्तारीकरण हो जाए। तो ये प्रस्ताव पारित किया गया है। उसके बाद जल संसाधन विभाग का प्रस्ताव था। बलवा घाट बराज सह सिंचाई योजना है, उसमें पहले प्रशासनिक स्वीकृति दी गई थी 1,07,12,44,400 रुपए की। पूर्व की प्रशासनिक स्वीकृति 1,07,12,44,400 रुपए की। अब उसको अवशेष काम को जो है इस वित्तीय वर्ष 2019-20 से राज्य योजना के अंतर्गत शीर्ष से भारित करने की स्वीकृति का प्रस्ताव है कि राज्य योजना से इस काम को करा दिया जाएगा। तो ये स्कीम स्वीकृत की गई है, बलवा घाट बराज सह सिंचाई योजना। ये मधुबनी जिले में धौंस नदी है, वहीं पर यह सिंचाई योजना बनेगी और इस सिंचाई योजना से काफी कुछ लाभ होगा। तो ये स्कीम पास की गई है। इसमें बराज और लिंक चैनल आदि जो होती हैं चीजें उसके साथ की वो बनाई जाएंगी। अगला प्रस्ताव जो पारित किया गया है वो अररिया जिले में जो राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय अररिया है, स्टेट गवर्नमेंट का इंजीनियरिंग कॉलेज अररिया, उसका नाम श्री फणीश्वर नाथ रेणु अभियंत्रण महाविद्यालय अररिया रखे जाने की स्वीकृति दी गई है। नाम होगा उस कॉलेज का, राज्य सरकार के नए कॉलेज का, फणीश्वर नाथ रेणु अभियंत्रण महाविद्यालय। एक अन्य फैसला जो बहुत महत्वपूर्ण है, ये सामान्य प्रशासन विभाग के प्रस्ताव पर लिया गया है। वो ये लिया गया है कि जिस तरह केंद्र सरकार के कर्मचारियों के सेवा संबंधी विवाद के निपटारे के लिए जिस तरह केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण होता है, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, जिसमें केंद्र सरकार के कर्मचारियों की सेवा संबंधी मुकदमे सुने जाते हैं, उसी तर्ज पर बिहार में बिहार प्रशासनिक न्यायाधिकरण बनाने के लिए प्रस्ताव पारित किया गया है कि बिहार सरकार के कर्मचारियों के लिए भी एक प्रशासनिक न्यायाधिकरण होगा, जिसमें बिहार सरकार के कर्मचारियों की सेवा संबंधी मुकदमे सुने जाएंगे और डिसाइड किए जाएंगे। इससे फायदा यह होगा कि कर्मचारियों को सीधे हाईकोर्ट नहीं जाना होगा, तो इससे हाईकोर्ट पर भी मुकदमों का बोझ और दबाव कम होगा और न्याय जल्दी मिलेगा, विवाद घटेंगे, कर्मचारियों को भी राहत मिलेगी। तो इस न्यायाधिकरण के गठन की अधिसूचना जो निर्गत होनी है वो एक्ट के मुताबिक केंद्र सरकार से होनी है। तो राज्य मंत्रिपरिषद का प्रस्ताव है कि केंद्र सरकार को राज्य सरकार अनुशंसा भेजे कि बिहार में स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल यानी बिहार प्रशासनिक न्यायाधिकरण, बिहार स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल को स्थापित करने की अधिसूचना केंद्र सरकार जारी करे। यह अनुशंसा केंद्र सरकार को भेजने का निर्णय लिया गया। गृह विभाग के अनुरोध पर मद्य निषेध के कारगर क्रियान्वयन के लिए जो पद सृजित हैं पहले से अपराध अनुसंधान विभाग में यानी सीआईडी में, उसमें पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए जो स्वीकृत 259 पद हैं उसमें से 50 पद खत्म किए गए और उसकी जगह पर इंस्पेक्टर के 30 पद सृजित किए गए। प्रोहिबिशन काम में लगे हुए जो पद हैं सब इंस्पेक्टर के, उसमें से 259 पद थे, 50 को समाप्त कर दिया गया, उसकी जगह इंस्पेक्टर के 30 नए पद कार्यहित में आवश्यकता इसलिए किया गया। इसी प्रकार बिहार गवाह सुरक्षा योजना 2018 की स्वीकृति दी गई। यह योजना जो लाई जा रही है वो इसलिए लाई जा रही है कि क्रिमिनल केसेस में गवाहों पर जो खतरा या धमकी या हमला हो जाता है, सुरक्षित नहीं रह पाते हैं, कभी कभी गवाह ऐसा होता है, तो उनको सुरक्षा देने के लिए एक तंत्र होगा। जिले में एक कमेटी होगी, वहां वो आवेदन देंगे, उस कमेटी के द्वारा उनके ऊपर, गवाहों के ऊपर जो खतरा है उसका अध्ययन कराया जाएगा और खतरे के अध्ययन करके जो आवश्यक सुरक्षा गवाह को देनी होगी वो दी जाएगी, ताकि गवाह सुरक्षित रहे और मुकदमे में निर्भीक होकर गवाही दे सके। और इस काम के लिए एक गवाह सुरक्षा कोष भी बनाया जाएगा, एक फंड बनाया जाएगा जिसमें सरकार बजट से पैसे डालेगी और उस पैसे का उपयोग गवाहों को अलग अलग प्रकार की सुरक्षा देने के लिए किया जाएगा। अब जो सुरक्षा के लिए जो उपाय जैसा जिस मामले में आवश्यक होगा वो किया जाएगा। मैं थोड़ा सा उसकी बानगी, उसकी एक झलक आपको बता देता हूं। ये तो गजट में आएगा तो पब्लिक डॉक्यूमेंट हो जाएगा, लेकिन इसमें अगर जरूरत पड़ेगी तो गवाह का टेलीफोन नंबर को बदला जा सकता है या उसको सेक्रेट टेलीफोन नंबर दिया जा सकता है। गवाह के घर पर सीसीटीवी कैमरा, सिक्योरिटी अलार्म वाला डोर आदि लगाया जा सकता है। गवाह की पहचान को छुपाते हुए उसको कोड नाम देते हुए मुकदमे में प्रस्तुत किया जा सकता है। एक पुलिसकर्मी को नामित किया जा सकता है जो गवाह को कोई भी खतरा होगा तो गवाह उस पुलिसकर्मी को तुरंत फोन करेगा कि उसकी मदद करे। गवाह के घर के आसपास गहन सुरक्षा, नियमित गश्त कराई जा सकती है। गवाह को टेम्पररीली, अस्थायी रूप में किसी दूसरे घर में रखवाया जा सकता है, किसी अन्य स्थान पर। गवाह को कोर्ट में आने जाने के लिए एस्कॉर्ट या सरकारी वाहन या पुलिस एस्कॉर्ट दिया जा सकता है ताकि उसको कोर्ट जाने में कोई खतरा न महसूस हो। गवाह की गवाही इन कैमरा यानी व्यक्तिगत विचारण कक्ष में, सार्वजनिक रूप से नहीं, जज के सामने कराई जा सकती है। ऐसा भी कोर्ट में व्यवस्था किया जा सकता है कि गवाह और अभियुक्त का आमना सामना न हो आते जाते हुए, ताकि गवाह और अभियुक्त के बीच में कोई तनाव न पैदा हो। तो इस तरह के बहुत सारे उपाय हैं जो हर मामले की परिस्थितियों को देखते हुए आवश्यकता अनुसार असेसमेंट करके, समीक्षा करके किया जाएगा कि किस गवाह को क्या सुरक्षा दी जाएगी। इससे लाभ होगा कि ये ट्रायल अच्छी तरह हो पाएगा। अगला प्रस्ताव पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के बारे में है। उन्होंने भारत सरकार की जो कार्य योजना है उसके मुताबिक 27 वन परिमंडलों में, 27 फॉरेस्ट डिवीजन में वन रोपण कार्य, पेड़ लगाने का काम, रख रखाव, मृदा जल संरक्षण, सॉइल एंड वाटर कंजर्वेशन, आधारभूत संरचनाओं का निर्माण कार्य, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, वन्य प्राणी की सुरक्षा, जंगली जानवरों की सुरक्षा, इन सब कामों पर और महिला रक्षा वाहिनी के मानदेय पर व्यय, इन सब चीजों पर कुल 140 करोड़ रुपए की स्वीकृति का प्रस्ताव पारित हुआ है ताकि वन से संबंधित ये सारे काम कराए जा सके।
हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर दो डॉक्टर, डॉक्टर धनंजय कुमार और डॉक्टर मोहम्मद रिजवान आलम को सेवा में लगातार 14-15 साल से अनुपस्थित रहने के कारण डिसमिस करने का फैसला हुआ है। पथ निर्माण विभाग ने प्रस्ताव लाया था कि बिहार राज्य पुल निर्माण निगम के अधीन निर्मित होने वाले पुलों के लिए भूमि अधिग्रहण, भू अर्जन में हो रही कठिनाई को देखते हुए बिहार प्रशासनिक सेवा के 4 सेवानिवृत्त पदाधिकारियों को संविदा के आधार पर रखा जाएगा, जो भूमि अधिग्रहण की मॉनिटरिंग करेंगे कि जिलों में भूमि अधिग्रहण समय पर हो रहा है कि नहीं। इसकी स्वीकृति हुई है ताकि परियोजनाओं में भूमि अधिग्रहण तेजी से हो सके। अगला निर्णय विधि विभाग के प्रस्ताव पर यह है कि वीरपुर जिला अंतर्गत सब डिविजनल कोर्ट वीरपुर, अनुमंडलीय न्यायालय वीरपुर में एक एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का ADJ का पद सृजित किया जाएगा और उसके साथ 8 नॉन गजेटेड पद भी जज साहब की सहायता के लिए सृजित किए जाएंगे। अगला निर्णय भी विधि विभाग के प्रसंग में था। बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकार, Bihar state legal service authority, उसके लिए पटना हाईकोर्ट में कार्यरत माननीय न्यायमूर्ति श्री दिनेश कुमार सिंह को कार्यकारी अध्यक्ष मनोनीत करने का निर्णय मंत्रिपरिषद ने आज स्वीकार किया है। विधि विभाग के ही अनुरोध पर राज्य में उत्पाद अभियोगों के त्वरित निष्पादन हेतु जो 74 एक्सक्लूसिव स्पेशल कोर्ट्स सृजित किए गए हैं, 74 इसको हिंदी में कहेंगे अनन्य विशेष न्यायालय उत्पाद, यानी उन केसेस में सिर्फ शराबबंदी के मामलों की सुनवाई होगी फुल टाइम। सारे जिलों में ये कोर्ट्स है, कुल संख्या 74 है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के लेवल के कोर्ट सृजित हो चुके हैं, जज के पद भी सृजित हो चुके हैं। आज उन कोर्ट्स के लिए 74 कोर्ट्स के लिए non gazetted post supporting staff 666 पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई। और अंतिम जो निर्णय हुआ वो ये हुआ कि श्री उपेंद्र नाथ पांडे, विशेष सचिव मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग, जो हमारे साथ यहाँ उपस्थित हैं, सेवानिवृत्ति के पश्चात इनको मंत्रिपरिषद के आदेश से विशेष सचिव के पद पर रखा गया था और ये मंत्रिपरिषद की बैठकों से संबंधित अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य बहुत ही कार्यकुशलता के साथ निभाते आ रहे हैं। तो इनको अगले एक वर्ष तक के लिए या नियमित पदस्थापन जो भी पहले हो, अगले एक वर्ष तक के लिए इनको सेवा में विस्तार दिया गया ताकि ये इसी प्रकार अपने कार्यों का निष्पादन करते रहें। तो ये सारे निर्णय आज हुए हैं जिनकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। धन्यवाद।